नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पे। आज के वीडियो में हम मकर राशि के लिए अप्रैल 2024 का राशिफल लेकर के आए हैं। क्या संभावनाएं अप्रैल में बन रही हैं गोचर के आधार पर, उस पर हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले देखिए, थोड़ा सा चीज आपको मैं बताना चाहूंगा। अगर आप मकर राशि के हैं, क्योंकि आप साढ़े साती से गुजर रहे हैं और लगभग निकल चुके हैं, एक तरह से समझो अग्नि परीक्षा ही होती है इंसान के जीवन में, आ, लेकिन एक साल अभी आपका और बचा है लगभग साढ़े साती का, अप्रैल 2025 में जब शनि निकल जाएंगे कुंभ राशि से। तो अभी जो साढ़े साती का पीरियड आपके लिए रहा है, मैं कुछ बातें आपसे कहना चाहूंगा। निसंदेह कुछ लोगों को प्रॉब्लम्स थोड़ा सा ज्यादा हुई होंगी, कुछ लोगों को प्रॉब्लम्स कुछ कम हुई होंगी और कुछ हर कुछ लोगों को थोड़ा डिफरेंट प्रॉब्लम हुई होंगी। लेकिन जो जनरली साढ़े साती में शनि करते हैं, आपको एक रियल पिक्चर इस दुनिया का दिखाते हैं, अध्यात्म से, स्पिरिचुअलिटी से कनेक्ट करते हैं, आपके अंदर मैच्योरिटी को डेवलप करते हैं, इंसान को पह, पहचानने की समझदारी को डेवलप करते हैं। ये पीरियड एक ऐसा जरूर रहता है जब परेशानियां होती हैं, लेकिन कई सारे नए एक्सपीरियंसेस शनि देते हैं। इस बात से आप इनकार नहीं कर सकते कि बहुत सारे अनुभव भी पांच छह सालों में शनि ने आपको दिए होंगे और अब धीरे धीरे ये खत्म होने की ओर है। डिपेंडिंग अपॉन सैटर्न, कैसा पोजीशन सैटर्न का आपके कुंडली में है उसके अनुसार से डेफिनेटली ये उतरती साढ़े साती कुछ लोगों को बहुत अच्छे रिजल्ट्स भी कर सकती है, कुछ अच्छा रिजल्ट्स भी शनि जाते जाते आपको दे सकते हैं। और कुछ लोगों की कुंडली में अगर शनि बहुत अच्छे कंडीशंस में नहीं होंगे तो हो सकता है साढ़े साती के बाद कुछ अच्छा करें। लेकिन आपको होप नहीं खोना है जीवन में आगे बढ़ने के लिए, क्योंकि जो कुछ शनि ने दिया है और जो कुछ छीना है वो उसका समय धीरे धीरे चेंज होने वाला है। क्योंकि साढ़े साती जब खत्म होगी तब डेफिनेटली शनि भी अपने डिफेंसिव मोड में आएंगे और जो कुछ उन्होंने आपसे छीना उसके बदले जो कुछ वो आपको देना चाहते हैं वो देने की प्रक्रिया भी वो शुरू करेंगे। तो ज्यादा आप परेशान मत होइएगा। साढ़े साती पर मैं एक अलग वीडियो बना दूंगा, साढ़े साती के बाद क्या होगा अगर आप कहेंगे तो वीडियो से कमेंट सेक्शन में आके बताइएगा अगर चाहिए तो। बाकी आपको मैं इतना जरूर कहूंगा कि डिमोटिवेट मत होना, आप मोटिवेटेड रहना, भले प्रॉब्लम्स हुई हैं, परेशानियां हुई, लेकिन उसके बीच भी मोटिवेटेड रहना और पॉजिटिव रहना, क्योंकि अब आपकी साढ़े साती धीरे धीरे बिल्कुल खत्म होने की तरफ बढ़ रही है। अब चलिए देखते बात करते हैं अप्रैल के महीनों में क्या संभावनाएं बन रही हैं। सबसे पहले देखिए बात करते हैं शनि की। शनि लग्नेश होकर के आपके कुंभ राशि में बैठे हैं, अच्छी पोजीशन है। लग्नेश का अपने ही राशि में सेकंड हाउस में बैठना फाइनेंशियल कंडीशन के लिए अच्छा माना जाता है और साथ में मंगल आपके आयुष होकर के धनिष्ठ शनि के साथ सेकंड हाउस में युति कर रहे हैं। जब से शनि मंगल यहां आए हैं डेफिनेटली आप में थोड़ा सा गुस्सा जरूर बढ़ा होगा। 23 अप्रैल तक मंगल यहां रहेंगे। शनि मंगल की ये युति, थोड़ा सा गुस्सा पे नियंत्रण रखिएगा, क्रोध पे कंट्रोल रखिएगा। उसके बाद अगर बात करूं तो आयुष का धनेश के साथ सेकंड हाउस में बैठना एक अच्छी पॉसिबिलिटीज बना रहा है आपके फाइनेंशियल कंडीशन को थोड़ा बेहतर करने की। अगर आप बिजनेस में हैं तो कुछ नए इनकम मिल सकते हैं, अगर जॉब में है तो इंसेंटिव आ सकता है आपके लिए, कुछ अच्छे न्यूज फाइनेंशियल फाइनेंस से रिलेटेड आपके लिए रह सकता है अप्रैल के महीने में, क्योंकि आईएएस आपका धनेश शनि के साथ सेकंड हाउस में बैठा है। उसके बाद देखिए बात करूं शुक्र की। शुक्र आपका प्रोफेशन लॉर्ड, प्रोफेशन की बात करूं तो प्रोफेशन हाउस का लॉर्ड और फिफ्थ हाउस का लॉर्ड शुक्र बनता है। यहां पे बहुत ही योगकारक ग्रह बनता है मकर राशि में। तो यहां पे शुक्र टेंथ हाउस और फिफ्थ हाउस का लॉर्ड होकर के विराजमान रहेगा मीन राशि में। और कब तक विराजमान रहेगा ये? अच्छा खासा समय तक विराजमान रहेगा, लगभग 24-25 अप्रैल तक।
तो शुक्र जो 25 अप्रैल तक आपका रहेगा मीन में, और 25 अप्रैल के 25 अप्रैल से ये मेष में जाएगा, 24 अप्रैल तक मीन में रहेगा। ये शुक्र की उच्च स्थिति है। इस उच्च स्थिति में शुक्र चांसेस बना, बनाएगा आपका कैरियर डेवलपमेंट का, कैरियर में ग्रोथ का, प्रोफेशनल ग्रोथ के चांसेस शुक्र यहां पे बना रहा है, क्योंकि प्रोफेशनल लॉर्ड होकर के आपके मीन राशि में उच्च का है और फिफ्थ लॉर्ड होकर के भी है, तो नॉलेज का बेहतर इस्तेमाल आप कर सकते हैं अप्रैल के महीने में, प्रोफेशनल ग्रोथ आपको प्राप्त हो सकता है। लेकिन चूंकि राहु भी शुक्र के साथ यहां विराजमान है तो राहु की रेमेडीज करिएगा। राहु थोड़ा सा स्ट्रेसफुल सिचुएशंस को प्रोफेशनल लाइफ में देने की कोशिश कर सकता है, या जो माइंड से आप करना चाहते हैं उसमें थोड़ा बहुत डिस्टर्बेंसेस राहु ला सकता है। तो राहु की रेमेडीज में जैसे आप शिव चालीसा का पाठ कर सकते हैं, शिव जी की थोड़ी आराधना कर सकते हैं, अपने आप को नेचुरल चीजों से, मेडिटेशन से जोड़ के राहु के नेगेटिव इफेक्ट को थोड़ा कम कर सकते हैं। तो राहु की थोड़ी सी रेमेडीज करिएगा, क्योंकि बिना कुंडली देखे ज्यादा बताना रेमेडीज के बारे में संभव नहीं है। जो चीजें यहां दिखाई देती हैं गोचर से वो बताता हूं। तो वीनस का पोजीशन ठीक है, वीनस के पोजीशन के आधार पर वो चीजें प्रोफेशनल ग्रोथ वगैरह की संभावनाएं जो है वो ठीक दिखाई दे रही है, लेकिन राहु के उसके साथ कंजक्ट होने के कारण जैसा मैंने बताया राहु की रेमेडीज थोड़ा सा करिएगा और अभी ज्यादा रिस्क आप मत लेना, ठीक है। आप जॉब में हो या बिजनेस में हो, जॉब कर रहे हो, बिजनेस कर रहे हो तो करो उसको, बहुत ज्यादा रिस्क नहीं लेना, क्योंकि साढ़े सात ही भी अभी खत्म होने की ओर जा रही है, खत्म नहीं हुई है, और राहु थोड़ा सा कंजक्ट कर रहे हैं वीनस के साथ। उसके बाद बात करूं मरकरी की, तो मरकरी जो है आपका भाग्येश होकर के मेष में 10 अप्रैल तक रहेगा। 10 अप्रैल तक मरकरी यहां रहेगा और फिर वक्री होकर के ये मीन में चला जाएगा। मरकरी आपका भाग्य से है। 10 अप्रैल तक मरकरी की जो पोजीशन है फोर्थ हाउस में वो बढ़िया पोजीशन है, वहां से आप 10 अप्रैल तक आपको भाग्य का साथ अच्छा मिल सकता है। उसके बाद यहां पे नीच का ये जरूर होगा, लेकिन शुक्र यहां पे विराजमान है तो नीचता को भंग करेगा। राहु भी यहां पर रहेंगे, तो राहु की फिर कहूंगा राहु की थोड़ी सी रेमेडीज करना। उसके बाद थोड़ा सा अप्स एंड डाउन आपके लिए 10 अप्रैल के बाद रह सकता है भाग्य को लेकर के। पर आपको यह बात समझनी होगी कि स्ट्रगल्स तो आप बहुत कर चुके हैं अपने लाइफ में, तो अब आपके लिए बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। यही शनि की ताकत होती है कि ये साढ़े साती में आपको इतना मंच देते हैं, इतना मंच देते हैं कि उसके बाद आपको बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता स्ट्रगल से। आप लड़ना सीखते हैं, आप उठना सीखते हैं, विपरीत परिस्थितियों का भी सामना करने में आप सक्षम होते हैं। तो ये जो क्वालिटी शनि ने आपके अंदर डेवलप की है उसका थोड़ा सा इस्तेमाल कीजिए, आपके प्रोफेशनल ग्रोथ में वो अच्छी संभावनाओं को लेकर के आएगा, आपके लाइफ में भी वो अच्छी संभावनाओं को लेकर के आएगा अगर आप इन चीजों का ध्यान रखते हैं। बाकी आपका लग्नेश है शनि। देखिए शनि यहां पर बुरे नहीं है, शनि का रिजल्ट्स मकर राशि कुंभ राशि में बुरा नहीं है, क्योंकि नैसर्गिक रूप से तो ये कारक बनते हैं इस, इसमें, लेकिन चूंकि साढ़े साती है तो वो अपना फर्ज निभाते हैं, जो साढ़े साती में उनको करना है वो मैच्योर बनाने के लिए आपको करते हैं। तो इसलिए उसको ज्यादा नेगेटिवली मत लीजिएगा, क्योंकि अल्टीमेटली वो आपके लग्नेश हैं, आपके साथ वो हैं। थोड़ा समय लग सकता है, हो सकता है साढ़े साती के बाद, वैसे भी बुरा समय हमेशा टिक नहीं सकता इस दुनिया में, तो एक समय के बाद उसको चेंज होना पड़ता है। तो ऑल अराउंड स्थिति देखूं तो जरूर थोड़ी प्रॉब्लमेटिक रही है साढ़े साती वगैरह की वजह से, किसी को थोड़ी ज्यादा भी रही होगी, लेकिन जो अप्रैल का महीना है उसमें प्रोफेशनल ग्रोथ और फाइनेंशियल कंडीशंस के इंप्रूव होने की संभावनाएं थोड़ी बन रही हैं, उसका आप लाभ लीजिएगा। बाकी ये देखिए एक गोचर आधारित व्यवस्था है, इसमें आपको जो गोचर आधारित चीजें हैं उसके आधार पर हमने चीजें बताई। बाकी आपकी कुंडली में सभी ग्रहों की क्या व्यवस्था है, किस ग्रह स्थिति में नौ ग्रह बैठे हैं, नवमांश में, लग्न में, महादशा किसकी चल रही है, अंतर्दशा किसकी चल रही है, शनि की क्या पोजीशन है, इन सब बातों पे आपका प्रेडिक्शन निर्भर करेगा। तो एक बार अपनी कुंडली भी एनालिसिस जरूर कराइएगा रेमेडीज के लिए और इन सभी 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 चीजों को डिटेल में जानने के लिए। हमसे कराना चाहें वीडियो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा, कहीं और कराना चाहें वहां भी करा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कोशिश रहती है अच्छी वीडियोज आपको देने की, तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.